हेलो गाइज, आप सभी कैसे हो? तो अच्छे होंगे। Your welcome to YouTube channel priya dhiman 999 पर आप सभी का स्वागत है। ठीक है गाइज, अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है गाइज, आज हम एक रीजनिंग का चैप्टर है हमारा distance and direction, distance and direction. ठीक है गाइज, दिशा और दूरी, distance and direction, दिशा और दूरी। ठीक है गाइज, वो क्या होती है? और सिंपल वे में direction क्या होता है? देखो, direction होती है हमारी दिशा। दिशा कितनी होती है हमारी? चार होती है, पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। चार दिशाएं होती हैं। कितनी? पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, चार होती है। ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। ठीक है गाइस, और distance क्या होती है, दूरी क्या होती है? सिंपल वो कि distance हमारी यहाँ से, जैसे मैं दस कि, दस किलोमीटर गई तो 10 किलोमीटर गई, वो हमारी distance यानी दूरी होगी, मैं कितनी गई, 10 किलोमीटर गई। ठीक है गाइस, तो देखो क्या होता है। देखो direction and distance. ठीक है गाइस, direction यानी दिशा, ठीक, distance यानी दूरी। ठीक है गाइस, देखो बात करते हैं पहले हम दिशा क्या होती है। दिशा हमारी चार होती है, कौन कौन सी? पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। ठीक है गाइस, कितनी होगी हमारी? चार होती है हमारी। ठीक है गाइस, ईस्ट, वेस्ट, ठीक है गाइस, नॉर्थ और साउथ। कितनी होगी हमारी? चार दिशाएं होती हैं, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। ठीक है गाइस, इतनी बात समझ में आ गई आपके। अब देखो ये चार तो हमारी होती हैं, बट क्या होता है, ये जो हमारी उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व की जो बीच की direction होती है उसको क्या बोलते हैं? उत्तर पूर्व। क्या बोलते हैं? उत्तर पूर्व। ठीक है गाइस, और अगर पूर्व दक्षिण की है तो पूर्व दक्षिण। ठीक है गाइस, उसके बाद फिर हमारी क्या आती है?
पश्चिम दक्षिण। क्या आती है? पश्चिम दक्षिण। फिर इसमें क्या आता है? उत्तर पश्चिम। क्या होती है? उत्तर पश्चिम। ठीक है गाइज, इतनी बात समझ में आ गई। क्या होता है दोबारा बता देती हूँ। ये वाली कौन सी दिशा होती है हमारी? कौन सी होती है? उत्तर। नीचे वाली कितनी कौन सी होती है? दक्षिण। ये वाली कौन सी होती है? पूर्व। ये वाली कौन सी होती है? पश्चिम। ठीक है, इसको हम नॉर्थ बोलते हैं, इसको साउथ बोलते हैं, इसको ईस्ट बोलते हैं, इसको वेस्ट बोलते हैं। ठीक है गाइज, अब बात करते हैं हम इनके बीच की। उत्तर पूर्व में अगर बीच की direction है तो उसको हम क्या बोलेंगे? उत्तर पूर्व बोलेंगे। ठीक है गाइस, अगर पूर्व दक्षिण है तो दक्षिण पूर्व बोलेंगे। ठीक है गाइस, उसके बाद फिर हमारी आती है पश्चिम दक्षिण, तो दक्षिण पश्चिम बोलेंगे। ठीक है, उसके बाद फिर हमारी ये आती है उत्तर पश्चिम, तो क्या बोलेंगे हम? उत्तर पश्चिम बोलेंगे। ठीक है गाइस, ये आपको पता चल गया कौन कौन सी दिशा होती है, कहाँ कहाँ होती है। ठीक है गाइस, अब बात करते हैं हम हमारी, अब आते हैं distance की बात। distance क्या होती है हमारी? दूरी। जैसे यहाँ से ये हो गया, ये पर्सन है कोई, तो ये पर्सन पूर्व की ओर गया, पूर्व की ओर गया यानी उसने 10 किलोमीटर गया, तो ये वाली इसकी क्या होगी, यहाँ से यहाँ तक इसकी distance यानी इसकी दूरी होगी। ठीक है गाइस, कितनी क्या होगी इसकी दूरी होगी। तो इतनी बात समझ में आ गई, सिंपल है, इतना वो नहीं है। ठीक है गाइस, क्या होता है direction क्या होती है, distance क्या होती है। ठीक है, तो अब हम क्वेश्चन पे क्वेश्चन सोल्व करेंगे। ये क्वेश्चन लिखे हुए हैं, दो तीन क्वेश्चन है। ठीक है गाइस, तो मैं आपको समझाती हूँ कैसे कैसे होते हैं। अब पहला क्वेश्चन क्या कहा इसने, पहले क्वेश्चन में कहा मोहन अपने घर से निकलकर पूर्व की ओर चलना प्रारंभ करता है। मोहन अपने घर से पूर्व की ओर चलना प्रारंभ करता है। किस पूर्व की ओर गया, पूर्व किस साइड में, इस साइड में। तो इसने क्या कहा, मोहन पूर्व की ओर गया। ठीक है गाइस, इसने कहा पूर्व कुछ दूर चलने के बाद वह बाएं मुड़ गया। ठीक है, इसमें दाएं बाएं भी होता है। ठीक है गाइस, जैसे आ, अब आप क्या कहोगे कि बाएं मुड़ा वो, क्या बाएं, देखो दायां दायां सज्जा, ये लेफ्ट हैंड होता है, ये राइट होता है। ठीक है, तो आप अपने अकॉर्डिंग ही ये लेफ्ट होता है, ये राइट होता है। अब देखो इसने क्या कहा, इसने क्या कहा, दूर चलने के बाद वह बाएं मुड़ा, बाएं यानी लेफ्ट, तो उसने बाएं बाएं चल दिया वो। ठीक है गाइस, तो बाएं क्या हमारा ये ऊपर ऊपर बाएं चल दिया। बाद फिर क्या कहा, कुछ दूर चलने के बाद फिर दाएं मुड़ गया वो, यानी दाएं मुड़ गया। अब देखो जब ये ऐसे था तो ये बाएं घुमा, अब इसने क्या कहा, दाएं चल गया, दायां मतलब ये, ठीक है राइट हैंड, तो राइट हैंड इसे घुमा दूं मैं, ये कि ये चल दिया हमारा दायां। ठीक है गाइस, दायां चल दिया और अंत में दाएँ मुड़कर चलना प्रारंभ करता है, ठीक है। अब दाएँ मुड़ा वो, फिर भी इसने क्या कहा, अंत में फिर दाएँ मुड़ा दिया उसने, अंत में फिर दाएँ मुड़ गया, अंत में फिर दाएँ मुड़ा नीचे को। अब देखो दाएँ यहाँ मुड़ गया नीचे को, कहाँ से, ये सज्जा, ये आपका सज्जा हाथ है यानी राइट हैंड है, ठीक है। तो ये तो सिंपल है, लेफ्ट एंड राइट है। तो जैसे वो कहता है क्वेश्चन में ऐसे ही ऐसे आपको करना है, कुछ नहीं है। अब देखो ये हमने राइट हैंड राइट घुमा दिया, फिर इसने कहा दाएँ मुड़कर यहाँ तक होगा। अब वे किस दिशा में जा रहा है, अब सिंपल वे है, ये वाली कौन सी दिशा है, कौन सी है गाइस ये वाली दिशा हमारी। अब देखो दक्षिण है तो सिंपल वे दक्षिण दिशा में जा रहा है ये, किस दिशा में, दक्षिण। तो आंसर क्या होगा आपका, दक्षिण दिशा, ठीक है गाइस, इतनी बात समझ में आ गई। अब बात करते हैं हम दूसरे क्वेश्चन की, ठीक है गाइस। अब हमारा दायां बायां दायां, ठीक है। अब बायां क्या हमारा ये हो गया सिंपल, और ये हमारा दायां हो गया, ठीक है। अगर वो बायां कहता है तो बायां घुमा दो, अगर दायां कहता है तो दायां घुमा दो, ठीक है गाइस। दूसरा क्वेश्चन है, अमन अपने घर से प्रारंभ प्रस्थान करके 10 किलोमीटर पूर्व चला। अभी देखो इसने कहा अपने घर से चला, घर इसका ये है, ठीक है। इसने क्या 10 किलोमीटर पूर्व, अब देखो इसमें सिर्फ direction दिशा की बात कर रहा था, अब इसमें distance एंड direction दोनों की बात कर रहा है, ठीक है गाइस। अब बात करते हैं, ये घर से चला, यहाँ से चला, ठीक है। इसके बाद इसने क्या कहा कि 10 किलोमीटर पूर्व में, यानी 10 किलोमीटर यो क्या करा, 10 किलोमीटर चला ये पूर्व में, ठीक। फिर वे बाएँ मुड़कर, बायां ऊपर मुड़ा, बायां हाथ बायां ऊपर कर दो, बायां यहाँ से यहाँ तक कि 5 किलोमीटर चलता है, 5 किलोमीटर, 5 किलोमीटर चला वो। उसके बाद, उसके बाद फिर बाएँ मुड़कर 10 किलोमीटर चला, उसके बाद फिर बाएँ मुड़ गया। अब बायां फिर देखो बायां घुमा दो 10 किलोमीटर, ठीक है गाइस, यहाँ से यहाँ तक फिर 10 किलोमीटर घुमा दिया हमने, ठीक है, कितना 10 किलोमीटर फिर घुमा दिया। अब देखो जितनी distance यहाँ थी इतनी ही distance यहाँ पर है, ठीक है। अब इसने क्या कहा, 10 किलोमीटर चला, वह अपने घर से कितनी दूर पहुंच गया, अपने घर से। अब देखो यहाँ अपने घर से कितनी दूर पहुंच गया या वो किस दिशा में है, यानी वो देखो यहाँ से यहाँ तक सेम दूरी होगी इसकी, ठीक, और कितनी 5 किलोमीटर यहाँ से। अब देखो यहाँ से यहाँ तक पूछा उसने, यहाँ से यहाँ तक की कितनी है उसकी दूरी, सिर्फ 5 किलोमीटर है, कितनी है, 5 किलोमीटर। बस सिंपल वे, इतना हार्ड क्वेश्चन नहीं है बिल्कुल भी, सिंपल है। जैसे वो कहता है, जैसे उसने बोला है ऐसे उसको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कर दो, ठीक है गाइस। उसने कहा 10 किलोमीटर पूर्व में गया तो 10 किलोमीटर पूर्व की ओर घुमा दो, फिर उसने कहा दाएँ मुड़ा तो दाएँ घुमा दो, फिर उसने कहा बाएँ घुमाया तो बाएँ घुमा दो, ठीक है, जितना भी distance पूछेगा वो उसके अकॉर्डिंग वो इसी तरह कर दो। ठीक है गाइस, अब देखो ये इसका आंसर आ गया, सिंपल, कुछ नहीं। अब एक क्वेश्चन हमारा ये आता है, अब देखो अनुराग अपने प्रारंभिक स्थान से उत्तर दिशा में गया, अनुराग उत्तर दिशा में गया, इसने क्या कहा, अनुराग, अनुराग उत्तर दिशा में गया, उत्तर दिशा में चला गया, ठीक, सॉरी उत्तर दिशा ऊपर है, कहाँ गया है, उत्तर दिशा में चला गया। ठीक है गाइस, कहाँ, उत्तर दिशा में, सॉरी वो गलती से हो गई मिस्टेक। तो ये उत्तर दिशा में गया, अनुराग प्रारंभिक स्थान से उत्तर दिशा में गया, तीन किलोमीटर, तीन मीटर, सॉरी तीन मीटर जाता है, कितना, तीन मीटर जाता है, और वहां से दाएं मुड़कर चार मीटर जाता है। दायां, दायां आपका ये होगा, तो दायां क्या है आपको ये वाला है, ये इधर घुमा दो। इसने कहा तीन, तीन इतना होगा तो चार, इसने क्या कहा चार मीटर, इसने क्या कहा चार मीटर। ठीक है गाइस, चार मीटर। उसने क्या कहा, तो वह प्रारंभिक स्थान से यानी यहाँ से किस दिशा और कितनी दूर है। अब देखो इसने अभी तक तो क्वेश्चन में सिर्फ उसने direction पूछी थी, इसने distance पूछी थी, अब इसने थर्ड क्वेश्चन में डायरेक्ट, direction and distance दोनों पूछ लिए। ठीक है, दिशा भी और दूरी भी कितनी है। ठीक है गाइस, अब देखो यहाँ से, अब देखो यहाँ से यहाँ तक अगर बात करते हैं, मैंने बताई थी अभी यहाँ से ये उत्तर था हमारा, ये दक्षिण था। ठीक है गाइस, ये हमारा पूर्व है, ये पश्चिम है। ठीक है, और ये वाली दिशा जो थी ये मैंने क्या बताई थी, उत्तर पूर्व बताई थी। ठीक है गाइस, तो यहाँ से अब देखो यहाँ से यहाँ तक की दूरी वही चीज पूछ ली इसने, क्या पूछी, यहाँ से यहाँ तक। इसने क्या कहा, तो वह प्रारंभिक स्थान से, प्रारंभ यहाँ नहीं, यहाँ से स्टार्ट किया था मैंने, ठीक, वो उत्तर में तीन मीटर गया और यहाँ से यहाँ तक की कितनी दूरी होगी इसकी, अब दूरी नहीं, यहाँ पे दिशा बतानी है अभी फिलहाल के लिए, यहाँ कितनी दिशा हो, कितनी, अ, वो होगी इसकी। देखो उत्तर पूर्व, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ किस साइड में गया वो, उत-, उत्तर पूर्व में गया ना। ठीक है गाइस, तो ये क्या होगी हमारी उत्तर पूर्व, क्या होगी हमारी उत्तर पूर्व होगी। ठीक है गाइस, और दूसरी बात करते हैं हमारी, इसने क्या कहा, अब एक ये, अ, क्या आ गई इसकी दिशा, क्या आ गई हमारी इसकी दिशा, उत्तर पूर्व। अगर वो पूछेगा हमारी दूरी, तो दूरी, अब देखो, अब एक पढ़ा होगा आपने यहाँ से सिंपल से वो कर्ण वाला लंब, सिंपल वे है। ठीक है, ये हमारा लंब था, पाइथागोरस वगैरह पढ़ी होंगी, लंब, ठीक, ये कर्ण, सॉरी ये लंब, ये कर्ण, ये आधार, ठीक है गाइस। तो L plus B sorry A बराबर के का स्क्वायर, ठीक है गाइस। बेस बेस आधार को बेस बोलते हैं, ठीक है, बी, ठीक है गाइस। तो वही फॉर्मूला है ए का स्क्वायर और बी का स्क्वायर, ठीक है गाइस। तो अब यही बात आ गई, तो यहाँ से यहाँ तक चार, यानी देखो हमें ये मांगा, यानी के कुछ भी मान लो ए बी सी। अब देखो यहाँ पर हमने ए मान लिया, बी मान लिया, सी मान लिया, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। तो सी स्क्वायर इक्वल टू कितने होगा, ए का, ए का स्क्वायर प्लस का बी का स्क्वायर, ठीक है गाइस। बी मान लिया, ए का स्क्वायर इक्वल टू कितना, A square plus B square है, C equal to A square plus B square, ठीक। यूँ मैं सिंपल वे में बता रही हूँ। तो हम कैसे निकालते हैं, ये हो गया हमारा, और फिर क्या होता है, ए कितनी होगी हमारी, थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, ठीक है guys, equal to C square, C square equal to three का स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर, ठीक है। यानी तीन का स्क्वायर कितना होगा, नौ प्लस चार का कितना होगा, सोलह, ठीक है गाइस, कितना हो गया सोलह, और सी स्क्वायर, ठीक है गाइस, सोलह और नौ कितने हो गए, पच्चीस, ठीक है गाइस। और सी स्क्वायर जब सी इक्वल ये करेंगे तो पच्चीस रूट में चला जाएगा, सी बराबर ये रूट से बाहर, यानी रूट से बाहर निकल जाएगा, तो ये पाँच आ जाएगी, ठीक है गाइस। कितनी आ गई distance, यानी इसकी दूरी कितनी आ गई, पाँच किलोमीटर, सॉरी मीटर, कितनी आ गई, मीटर आ गई, किलोमीटर नहीं, किलोमीटर ऊपर वाले में था, मीटर मीटर दिया हुआ है इसमें, यहाँ भी मीटर है, यहाँ भी मीटर है, ठीक है गाइस। तो पाँच मीटर आ गई, कितनी आ गई, पाँच मीटर आ गई, ठीक है गाइस। इसमें तीनों दोनों पूछ लिया गया है, ठीक। पहले क्वेश्चन में direction पूछी थी, फिर सेकंड क्वेश्चन में distance पूछी थी, और थर्ड वाले में distance एंड direction दोनों पूछी गई है, ठीक है गाइस। अगर इसमें कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आई तो कमेंट करके बताना, जो चीज़ नहीं समझ में आई तो इसकी दूसरी वीडियो बना दूँ, ठीक है गाइस। एक बारी इसको अच्छे से देखना लास्ट तक, अगर नहीं समझ में आई तो कमेंट करके बताना, ठीक है गाइस। एक बारी दोबारा रिपीट कर देती हूँ। देखो जो हमारी direction होती है, direction दिशा, दिशा हमारी चार होती है, पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण, चार हो गई हमारी, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ठीक है गाइस। फिर आती है हमारी distance यानी दूरी।
distance दूरी, यानी हम यहाँ से वहाँ तक भी गए तो 10 किलोमीटर या 20 किलोमीटर गए, ठीक है गाइस, तो 10 किलोमीटर गए या 20 किलोमीटर गए तो वहाँ तक, या 10 मीटर गए या 5 मीटर गए तो हमारी क्या होगी, वो दूरी होगी, distance होगी, ठीक है गाइस। तो वो distance होगी, दूरी होगी, उसको ही हम distance कहते हैं। 10 किलोमीटर, ठीक है गाइस, कितना चला वो, ठीक है। फिर हमारा third question distance and direction दोनों होगी। ये थोड़ा अलग क्वेश्चन था, इसमें थोड़ा, अ, मैथ का लॉजिक लगा हुआ है, ठीक है, तो इसमें सब में ही मैथ का वगैरह का, बट इसमें क्या है कि पाइथागोरस वगैरह है, ये इसमें समझनी पड़ेगी, ठीक है। तो नीचे ये क्वेश्चन दिए होते हैं, इसमें ये वाला यहाँ पर जैसे ए का तीन का स्क्वायर होगा, चार का स्क्वायर, ट्रिपलेट बना होता है इसका, तो पाँच पच्चीस पाँच बाहर आउट निकल जाते हैं, ठीक है गाइस। यहाँ तक यहाँ तक दूरी भी पूछ ली, ठीक है गाइस, उत्तर पूर्व हो गया, उत्तर पूर्व, ठीक है, और ये हमारे बाहर निकल गई, ठीक है गाइस। तो अगर इस क्वेश्चन में इसमें कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आई तो कमेंट करके बताना, ठीक है गाइस, और इस video को end तक देखना, ठीक है, और बताना ये कि आपको कैसी लगी, ठीक है guys. Thank you so much, thank you, thank you so much guys, ठीक है।